फ्रेंड्स, मेरा नाम है सिद्धार्थ और Sid Creative Ideas के इस video में आपका स्वागत है। तो आज का जो video है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसे आपने थंबनेल में देखा है कि मैंने एक पुराने LED bulb को एक स्मार्ट बल्ब में कन्वर्ट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस video को हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, इस video को हम स्टार्ट कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ ख़राब LED bulb लिए हैं। तो ये मेरे कुछ ख़राब LED bulb हैं जो कि घर में फेंके हुए थे, तो इनको हम ले लेंगे और देख सकते हैं इनमें से कुछ का circuit भी मैंने कभी पहले निकाल लिया था और इनको अभी हम जला कर देखें दिखाऊंगा कि ये काम करता है कि नहीं, ये सच में ख़राब है कि नहीं, तो चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये बिल्कुल भी ग्लो नहीं हो रहा है ऑन करने से, तो ये बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं। तो हमें इसका जो सिर्फ इसका बॉडी का हिस्सा हमें चाहिए और कुछ कंपोनेंट इससे हमें खोलना पड़ेगा। तो ये जो बल्ब है उसी से हम बना लेते हैं। तो देख सकते हैं ये भी ख़राब है, तो ये भी जल नहीं रहा, तो इसी को अभी हम खोल लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये बल्ब को ऊपर का जो डिफ्यूज़र है उसको निकाल लेंगे और उसका जो यहाँ पर लाइट है जो एम पी सी बी है उसको यहाँ से हम स्क्रू को अनस्क्रू कर लेंगे। तो यहाँ पर दो स्क्रू लगे रहते हैं छोटे-छोटे, उनको अब हम खोल कर निकाल लेते हैं। तो यहाँ का पीछे का जो कैप है उसको भी निकाल कर हमें उसको थोड़ा सा इससे ठोकना है, तब उसका जो डिफ्यूज़र का ऊपर का जो हीट सिंक है वो यहाँ पर निकल जाएगा। तो उस ये जो है circuit है उसका अंदर, और ये तक मतलब एक ब्रांडेड बल्ब है। आप यहाँ पर कम ब्रांडेड का यूज करेंगे तो उसको खोलने में आपको आसानी रहेगा। तो डिसोल्डर करके उसका जो लाइट है उसको हम निकाल लेते हैं। तो ये circuit हमारा निकल चुका है और इसका जो LED है उसको हम साइड में रख लेते हैं और किसी प्रोजेक्ट में उसका हम यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हीट सिंक के ऊपर वाइट कंपाउंड लगा हुआ है, इसको आप साफ मत कीजिए क्योंकि हमें इसका ज़रूरत है। और इन पर जो circuit है, circuit का एक कंपोनेंट हमें चाहिए। तो ये वाला जो कंपोनेंट है तो देख सकते हैं ये जो ब्लू कलर का स्काई कलर का कंपोनेंट है ये एम ओ बी होता है। तो एम ओ बी का फुल फॉर्म क्या होता है मुझे आप बता सकते हैं कमेंट करके। तो ये आपके लिए एक क्वेश्चन रहा है और ये क्यों लगाते हैं तो मैं अभी बताऊंगा। तो इसका हम यूज करेंगे। तो ये तो ख़राब circuit है, तो ये एम ओ बी वाला पार्ट जो है सही है उसका, तो इसका हम यूज कर लेंगे। तो उसको हम निकाल लेते हैं बोर्ड से और उसको हम संभाल कर रख लेंगे। तो ये वाला पीस है। तो जो क्वेश्चन है इसका जो फुल फॉर्म है एम ओ बी, उसका क्या है, जो मतलब उसका आंसर क्या होगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं।
तो अब देख सकते हैं हमारे पास ये कैप और उसका बॉडी हीट सिंक यहाँ पर रह चुका है और स्क्रू को भी हम साइड में रख लेंगे। तो अब हमें चाहिए एक इस तरह का DOB। तो ये RGB DOB है, मतलब ये थोड़ा सा अलग है, उसमें सात कलर निकलते हैं। तो यहाँ पर ये डायरेक्ट लाइन से चलता है, मतलब इसमें कोई भी circuit का हम यूज नहीं करेंगे। यहाँ पर एल और एन लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हमें फेज न्यूट्रल देकर उसको ऑन हम कर सकते हैं। तो हमने जो MOB निकाला था उसको अभी हमें उसका जो एल और एन लिखे हैं वहाँ पर उसको सोल्डर करना होगा। तो यहाँ पर इसको लगाने से दोस्तों इसमें अगर कोई भी फ्लक्चुएशन आएगा एसी में तो ये सह लेगा और ये जो है फ्यूज हो जाता है, जिससे कि हमारा जो लाइट है वो बच जाएगा। जो ये लाइट मैंने कहाँ से लाई ये तो मैंने बताया ही नहीं। ये लाइट आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर बहुत ही आसानी से तीस रुपये में मिल जाता है। तो ये आपको बोलना है कि R G B D O B मुझे दे दीजिए, तो वो दुकानदार आपको दे देगा जो भी होगा। तो यहाँ पर इसको ऑनलाइन लेना बेकार होगा क्योंकि ऑनलाइन ये बहुत महंगा मिल रहा है। मैंने यहाँ पर चेक किया था, फिर भी मैंने लिंक दिया हुआ है, आप देख सकते हैं वहाँ से। तो इस तरह से ये जो LED है बहुत ही सस्ते में आपका मिल जाता है। तो देख सकते हैं दोस्तों MOB को मैंने उसके साथ लगाकर और दो वायर के टुकड़े को वहाँ से हमने निकाल लिया है, जहाँ से हमें 220 वोल्ट का सप्लाई यहाँ से हम करना होगा। तो ये हमारा लाइट का जो पार्ट है वो कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं दोस्तों उसका जो हमने हाउसिंग निकाला था पुराने LED को, वहाँ से उसका जो हीट सिंक के ऊपर उसका जो बीच वाला होल है उसके अंदर जो वायर है हम डालेंगे। तो डालने के बाद इसको अभी हमें इससे बहुत ही अच्छे से कस लेना होगा। तो वाइट कंपाउंड ऊपर से लगा हुआ था तो ये थोड़ा सा चिपकेगा उसके ऊपर, और यहाँ पर हमें जो वायर को इस तरह से खींच कर यहाँ पर थोड़ा सा हमें सुपर ग्लू दे देते हैं। तो इसमें तो स्क्रू लगाने का कोई भी सिस्टम नहीं है, इसीलिए ऐसा करना होगा जिससे कि ये टाइटली यहाँ पर हीट सिंक के ऊपर बैठे रहे, बैठा रहे। तो इस तरह से देख सकते हैं मैंने चिपका लिया और ये जो है टाइट यहाँ पर बैठ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये बन चुका है। अब उसको हमें उसका हाउसिंग के अंदर डाल लेते हैं। तो LED bulb का जो पुराना बॉडी था उसके अंदर हम उसको डाल लेते हैं। तो इसे डालकर हमें थोड़ा सा ऊपर से उसको प्रेस कर देना होगा। तो ये हमारा बैठ चुका है। अब जो बी ट्वेंटी टू कैप है, मतलब जो यहाँ पर लाइट का कैप है, वो कैप को यहाँ पर लगा लेंगे। तो वहाँ पर मैंने साफ कर लिया था उसको और होल यहाँ पर निकाल लिया है। तो उस होल से होते हुए वायर को हम निकाल लेंगे। को, कोई भी वायर कहीं भी लगा सकते हैं, इससे कोई नहीं है। तो यहाँ पर वायर को निकाल कर हम वहाँ पर सोल्डर कर लेंगे।
तो यहाँ पर अच्छे से हम सोल्डर कर लेंगे जैसे कि ये होता है ओरिजिनल, जैसे मतलब ख़रीदा हुआ बल्ब बल्ब में। तो सोल्डर अच्छे से हम में कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें। और वीडियो में बहुत कुछ है जैसे कि आपको सीख कर बहुत ही मज़ा आएगा, तो वीडियो को वीडियो को देखते रहिए। तो अभी हम टेस्ट करेंगे उसको। तो मैं एक होल्डर ले आ, ले आया हूँ, तो होल्डर में उसको लगाकर उसको लाइन देकर हम देखते हैं। तो यहाँ पर डिफ्यूज़र मैंने नहीं लगाया है, तो पहले हम टेस्ट कर लेंगे कि ये कैसे काम करता है। तो ये देख सकते हैं पहला जो ऑन है उसमें वाइट कलर का ये जल रहा है, और यहाँ पर ऑन ऑफ करने से ही उसका जो कलर है चेंज होता है। तो यहाँ पर फिर से मैं ऑन किया तो देख सकते हैं अभी उसका जो कलर अपने आप चेंज होने वाला सिस्टम चला। तो इसमें बहुत सारे कलर हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद फिर से करेंगे तो कलर जो है ऐसे स्मूथली चेंज होता है। उसके बाद फिर से ऑफ करके ऑन करेंगे तो एक एक कलर आपका निकलेगा, रेड ग्रीन ब्लू येलो इस तरह से चेंज होता रहेगा। पर इसमें एक दिक्कत है, आपको स्विच के पास बार बार जाना पड़ता है और उसको चेंज करना पड़ता है। तो इसको अब हमें स्मार्ट बनाना है, तो Remote से उसको कैसे चलाना है मैं अभी आपको बताऊंगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर डिफ्यूज़र लगाने के बाद आपको मैं दिखा देता हूँ ये कैसा लगता है। तो यहाँ पर मैं ऑन कर लेता हूँ, तो वाइट कलर फिर से चला। तो ऐसे हम ऑन ऑफ करेंगे तो ये काम करता है। तो चलते हैं अब उसको Remote से कैसे बनाते हैं दिखाता हूँ। तो Remote से बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पर हमें एक सी डी चालीस सत्रह आई सी की ज़रूरत है, और यहाँ पर हमें और एक कंपोनेंट चाहिए जो कि है एक B C five four eight transistor, ये एन पी एन ट्रांजिस्टर है। उसके बाद हमें चाहिए एक I R receiver, तो ये छोटा वाला I R receiver है, तो ये आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर मिलेगा। और ये एक B T one three six triac, ये ट्रायक है। और एक हमें चाहिए वन के का रजिस्टर। तो इतना सारा कंपोनेंट को इस तरह से कुछ कनेक्शन करना होगा। तो ये डायग्राम बिल्कुल आसान है, वहाँ पर देख के आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये जो circuit है मैंने अभी बनाया है इस तरह से। तो आपको याद होगा मेरा एक पुराना वीडियो है जो कि मैंने एक स्मार्ट एक्सटेंशन बोर्ड बनाया था, उसके लिए मैंने ये circuit बनाया था जिसको कि हम Remote से ऑपरेट कर सकते हैं, ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो अभी उस जो circuit है उसको इसी बल्ब के अंदर हम डाल सकते हैं या फिर उसके जो होल्डर है होल्डर में उसको डाल सकते हैं। मैंने आपको ये आइडिया दे दिया, आप इसको इसको जो है बना सकते हैं। तो मैं आपको अभी टेस्ट करने के लिए वही जो एक्सटेंशन बोर्ड है उसी के साथ उसको चलाकर मैं दिखाऊंगा, जो कि यहाँ पर Remote से हम कलर को भी चेंज कर सकते हैं। सिंपल सा उपाय है, बस यहाँ पर ऑन ऑफ ही होगा। ऑन ऑफ होने से ये जो लाइट है अपना जो इफेक्ट है चेंज करता है। वो वीडियो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैं आई बटन में उसको दे दिया है जो एक्सटेंशन बोर्ड का। तो अभी एक्सटेंशन बोर्ड को यहाँ पर हम 220 वोल्ट में लगा लेते हैं। उसके बाद ये जो बल्ब है उसको यहाँ पर हम प्लग कर लेंगे। तो जो राइट साइड वाला प्लग है वो यहाँ पर जो सॉकेट है वो यहाँ पर उसका मतलब Remote से कंट्रोल होने वाला होता है। तो यहाँ पर उसमें हम ये बल्ब को कनेक्ट करेंगे।
तो जो वो circuit मैंने दिखाया था उसी circuit के हिसाब से ये काम करता है। और यहाँ पर कोई सा भी आईआर Remote आपका टीवी का हो या फिर एसी का हो या फिर अपना होम थिएटर का हो, किसी भी Remote से ये चलता है। तो एक बार ऑन करने से देख सकते हैं इसका जो इफेक्ट वाला है वो यहाँ पर ग्लो हुआ। फिर से ऑन ऑफ हम करेंगे Remote से तो, तो उसका इफेक्ट हम चेंज कर सकते हैं। उसका जो रेंज है दोस्तों 10 मीटर तक दूर से आप यहाँ पर इसको यूज कर सकते हैं और काफ़ी आसान हो जाएगा। बार बार आपको स्विच की तरफ जाना नहीं पड़ेगा, आप एक दूर में बैठकर उसका कलर चेंज कर सकते हैं। ऐसा बल्ब मार्केट में बहुत ही महंगा मिलता है और ये जो है करीब करीब 40 से 50 रुपये के अंदर ये बन जाएगा। आपका circuit को मिलाकर आपका करीब करीब 100 रुपये का यहाँ पर खर्चा आने वाला है। बहुत ही यहाँ पर यूजफुल चीज़ है, आप इससे बहुत ही अच्छे से प्रोजेक्ट को बना सकते हैं और आप इसको ट्राई करेंगे कि नहीं मुझे आप कमेंट में ज़रूर से बता सकते हैं। तो दोस्तों इस video में इतना ही। अगर आपको इस video को देखकर कुछ समझ में आया या फिर मज़ा आया तो इस video को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस video को शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह के एक इंटरेस्टिंग video में, तब तक के लिए धन्यवाद।